नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, हमने विशेषण के बारे में पुनरावर्तन किया। अब विशेषण के बारे में कुछ और जानते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए और रेखांकित शब्दों पर ध्यान दीजिए। वाक्य है क, सानिया अच्छी लड़की है। ख, सानिया कोमल से अच्छी लड़की है। ग, सानिया कक्षा में सबसे अच्छी लड़की है। उपर्युक्त वाक्यों में अच्छा विशेषण का प्रयोग तीन प्रकार से किया गया है। किस तरह तीन प्रकार से है? तो क वाक्य में केवल सानिया की विशेषता का बोध कराने के लिए अच्छा विशेषण का प्रयोग किया है। ख वाक्य में सानिया और कोमल की तुलना करके सानिया को कोमल से अच्छी बताने के लिए अच्छा विशेषण का प्रयोग किया गया है। ग वाक्य में सानिया को कक्षा में सबसे अच्छी बताने के लिए अच्छा विशेषण का प्रयोग किया गया है। बराबर है? तो उपर्युक्त विधानों से यह स्पष्ट है कि विशेषण शब्दों का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम शब्द की सामान्य विशेषता बताने के लिए किया जाता है। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताओं की तुलना करने के लिए उनमें से एक को दूसरे से कम या ज़्यादा बताने के लिए किया जाता है। दो से अधिक संज्ञा या सर्वनाम की विशेषताओं की तुलना करके उनमें से किसी एक को सबसे कम या सबसे ज़्यादा बताने के लिए किया जा सकता है। इस प्रकार विशेषण का प्रयोग तीन तरह से किया गया है। किस तरह? एक तो सामान्य विशेषता बताने के लिए, दूसरा तुलनात्मक विशेषता बताने के लिए और तीसरा सर्वश्रेष्ठता बताने के लिए। बराबर है? तो इन तीनों वाक्यों में विशेषण का प्रयोग तीन तरह से किया गया है। पहला, पहले वाक्य में सामान्य विशेषता बताने के लिए, दूसरे वाक्य में तुलनात्मक विशेषता, दो व्यक्तियों के बीच, दो संज्ञाओं के बीच, कोई भी संज्ञा हो, दो संज्ञा या सर्वनाम के बीच तुलना करके इस विशेषण का प्रयोग किया गया है। और ग तीसरे तीसरे प्रकार में दो संज्ञा या दो से अधिक संज्ञा या दो से अधिक सर्वनाम, इन सब में, सबकी विशेषताओं में सबसे श्रेष्ठता या सबसे कम विशेषता बताने के लिए तीसरे प्रकार की विशेषण की प्रयोग की उपयोगिता की जा रही है। तो बराबर से समझ में आ गया। विशेषण का प्रयोग तीन प्रकार से किया जाता है। एक सामान्य विशेषण बता, विशेषता बताने के लिए, दूसरा तुलना करने के लिए, तीसरा श्रेष्ठता बताने के लिए, जिसे हम अंग्रेजी में सीखते हैं degree, positive degree, comparative degree, superlative degree. बराबर है। पॉजिटिव मानी सामान्य विशेषता, कंपैरेटिव मानी दो संज्ञाओं के बीच तुलना, कंपैरिजन और सुपरलेटिव मानी श्रेष्ठता, सबसे अधिक या सबसे कम। इस तरह विशेषण का तीन प्रकार से प्रयोग हमने सीखा। अब आपको क्या करना है? तो निम्नलिखित विशेषणों का तीन प्रकार से वाक्य में उपयोग कीजिए। तो आपका अब गृह कार्य है। हमने विशेषण भाषा सज्जता में सीखा है, आपने विशेषण अपनी पक्की कॉपी में लिख लिया होगा। अब पन्ना नंबर तैतालीस में जो भाषा सज्जता की आज की मैंने आ, समझ दी है, उन सबको आपको लिखना है पक्की कॉपी में। और बाद में एक प्रश्न है, निम्नलिखित विशेषणों का तीन प्रकार से वाक्य में उपयोग कीजिए, इसका आपको उत्तर लिखना है। बराबर है। शब्द है सुंदर, बड़ा, मेहनती, चालाक, चार विशेषण है। चार विशेषण को आपको क्या करना है, इस प्रकार विशेषण के तीन तरह के प्रयोग आपको वाक्य बनाकर लिखने हैं। सुंदर के तीन वाक्य, बड़े, बड़ा के तीन वाक्य, मेहनती के तीन वाक्य और चालाक के तीन वाक्य। बराबर से समझ में आ गया। अब आगे लिंग परिवर्तन। लिंग परिवर्तन हमने इकाई तीन के बाद सीख लिया है, तो इससे और दूसरी बार सीखने की आवश्यकता नहीं है। आपको विशेषण के प्रश्न के लिख लेने के बाद लिंग परिवर्तन पूरा पाठ्य पुस्तक में है, इस प्रकार से देखकर लिखना है। और अंत में एक प्रश्न दिया गया है, इस प्रश्न का उत्तर भी लिखना है। इन उदाहरण के आधार पर निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए। तीन शब्द दिए गए हैं, हिरन, शिक्षक, पंडित। आपको इसका लिंग परिवर्तन करके उत्तर लिखना है। बराबर है। याद रह गया अपना गृह कार्य। तो भाषा सज्जता में जो विशेषण का आज हमने प्रकार समझा है उसको लिखना है। उसके प्रश्न के चार शब्द है, इसको तीन तीन वाक्य में आज जिस तरह हमने सीखा है उसी तरह प्रयोग करके लिखना है। फिर लिंग परिवर्तन जैसे दिया है वैसे ही आपको सिर्फ अपनी पक्की कापी में लिखना है। और अंत में एक प्रश्न दिया गया है, तीन शब्दों का लिंग परिवर्तन, वह आपको करना है। बराबर है।